चैट चट दोज़ाउनीस कब से शुरू है आज हम बात करेंगे चट पुजा के बारे में कब से शुरुआत हो रहा है चैट मास की चट पुजा चैट जिसे अक्सर लोग करते हैं लेकिन पूरे भारत वर्ष में इसे उतना नहीं मनाया जाता है लेकिन कुछ-कुछ लोग बह बनाते हैं इसे भी और बहुत ही प्रेम भाव से मनाते हैं इस परव को देखिए कब है पूरी तीथी पूरी जनकारी के साथ तो दोस्तों चैट चट भूत ही बिहार योम चरकन की सबसे पवित्रे परवमाना जाता है और यहाँ पर लोग बहुत धूनधाम से चट भूजा को बनाते हैं तो हम आपको पूरी जनकारी दे रहे हैं दोस्तों चट भूजा के से जूरी तो चट चट अउने इसमें कब सुरू होगी किस महीनाम होगी तो यह ऐसे तो यह शुरू होता है दोस्त तो चैत् nervous, थो सुक्ल पाच्छ के च्छठ्ट है दिन, लेकिन हम अंगरेजी कलेंडर का नु साहरे से देखेंगे किमें हमने हैं। बात करते हैं कुछ हर दोस्तो हमारा च्छथ पूजा है, उसमें यह मुना 가족 होते हैं। तो इसमें हमें चैती छट के बारे में परना अपरील में आता है तो अपरील में हम इसके बारे में जान लेते हैं दोस्तो तो चैती छट दोजा उनीश के बारे में आप हम आते हैं बात करते हैं चैती छट दोस्तो देखें टेवल कॉंटेनेंट्स के रूप में कि चैती छट पहला बात है कि चैति छाट कर मनाते हैं कहां मनाते हैं और चैति छाट क्यों मनाते हैं दोस्तों बात है दूसरा बात है कि छाट पुजा कब से शुरू है चैति छाट पुजा दो होना इस चैति छाट पुजा कब से सब्सक्राइब और इसका क्या महत्योपुर्ण तारिक है क तरिक को हैं हिंदी मास देखेंगे तो दोस्तों इसमें पताया जा रहा है कि चैत्य छट पुझा हिंदु धर में मनाया जाने वाले महत्योपुर्ण परव में से इख है ऐसे तो यह पर पुरी भारत में बिलिज सद्धा के साथ मरा जाता है लेकिन पूरी भारत में इस परव या सूर्य देवी की बहन हैं काते हैं चछठ पूज में सूर्य देव की उपासणा करने से 6 मया परसन होती है और मनों कामना पुर्ण होती है rushing we say कमनाते हैं दोस्तो तो हम जानेंगे हिंदू हिंदु 9 के पहले महीने चयत के सुख्ल पच्छकि सस्टी को सट मना जाती है यह सट महार में मना जाती है इसलिए अब कहां मनाते हैं छट चैती छट चैती छट का पावन पर बिहार जारखन नेपाल जो कि भारत के बाहर है दोस्तों भारत के परोशी देशे भारत में नहीं अन देशों में भी मना जाता है तो हम देखें बिहार जारखन और नेपाल के कुछ में बड़ी सद्धा के साथ मना सुछाना के लिए मनाया जाता है कि चैट छठ पर शुर्य देव की पूरे करने से परिवार को सुछी देव का अश्रवाद मिलता है चठ का वृट और पूजा संतान सुख के लिए किया जाता है माने जाता है कि इस व्रत के प्रभाव से इननी संतान को भी संतान सुक मील जाता है ये व्रतमन चाहियो मनुकामना की पूरती करती है बहुत ही अटू बहुत ही बड़ा परवाह चछट हिंदू के लिए हिंदु धर्म के लिए सनातन धर्म के लिए अब दोस्तो हम बात करते हैं में कि हिंदी मास का नुसार छठ पुजा कब मना जाती है तो छठ पुजा कब से सुरू है दोस्तो इसके लिए हम बात करेंगे आपके पास तो छठ पुजा आप देखिएगा कि छठ पुजा जो है व कि चलिए आगे बढ़ते हैं थोचा है कि थोड़ा सां वीडियो स्कूर्ड दोस्तों हम बात कर रहे हैं अब छट पुजा कब शुरू होगी इस फर्स 2019 में तो हिंदी मास्क अनुसार चैति छट पुजा 2019 से बारा अप्रिल तक चलेगी दोस्तों चैति छट पुजा 2019 के हम सेडियूल मतलगे टाइमिंग के बात कर लेते हैं दिन कब कैसे है तो तारीक के देखी आप डेबल में देख सकते हैं कि 9 अप्रिल को मंगलवार दिन नहाय खाय है चतूर थी थी 10 अप्रिल 2019 बुदवार कोल लोहरा एवम खारना पंचिमी के दिन है दोस्तों और 11 अप्रिल 2019 को गुरुवार के चंध्या आर्थी है सश्टी को और 12 अप्रिल दो जाओ निसको शुक्रवार के उसमा आर्थ और पारन का दिन है दोस्तों एक ही दिन दोनों है उसमा आर्थ और पारन दोनों एक ही दिन है संध्या का अरग और इगारा प्रिल को हुआ अगला दिन देना है उससा मतलब कि सुबह का अरग और तुरंत पारन ही हो जाएगा दोस्तों अब चैति छट के महतों पूर्ण तारीक के बारें बात कर लेते हैं दोस्तों तो छट पर्व के दोरान अगनिस्त्रिया अपने पु चार दिनों का होता है जिसे नहाय खाए लोहडा खर नासंध्या आरथ उसा आरथ के रूप में मना जाता है चट वरति चार तीनों करके चौती दिन पारन करते हैं और एक दूसरे के घर में प्रसाद का अधान पतान करते हैं वरत संपन करते हैं यह वरत 36 घंटों से भी दूसरा दिन लोहरा या खारणा जी सकते हैं 10 अपरिल 2019 को है तीशरा दिन पहला आर्थ मतलब कि सअंकाल का अर्थदान इगारा अपरिल 2019 को और चप्र चोथा दिन सुभा का अर्थपराता कालीन उर्थदान शुरी का नमस्कार वाहां जो होता है और 12 अप्रेंट दोն इसको है और बाहां चीनल को पहला है aujourd 2reme लेते ह intéressant है तो हमारे इसे सब्सक्राइब अंजक laisser नमस्कार धन्यसाइब वीडियो पर आद आ कि म Θ ridge झाल